हो जाओ सचेत, आ रही है एक और नई झूठी शिक्षा। जी हाँ, प्रभु यीशु मसीह ने स्वर्ग में जाने से पहले अच्छी तरह अपने लोगों को बता दिया था कि मेरे जाने के बाद बहुत सारे झूठे भविष्यवक्ता आएंगे। उदाहरण के तौर पर हम पढ़ते हैं मत्ती उसका 7 अध्याय उसके 15 वचन में वहाँ पर लिखा है, झूठे भविष्यवक्ताओं शिक्षकों से सावधान रहो जो भेड़ के भेष में तुम्हारे पास आते हैं परंतु अंदर से फाड़ने वाले भेड़िए हैं। इतना ही नहीं, प्रेरित पौलुस को भी इस बात के बारे में काफ़ी अच्छे तरीके से पता था। पौलुस जब इफिसियों की कलीसिया में अपनी सेवकाई कर रहे थे, वहाँ से निकलने से पहले पौलुस ने सब लोगों को बुलाया और उन्हें भी परमेश्वर के वचन के बारे में बताया। और पौलुस ने कुछ बातें कही जो इस प्रकार प्रेरितों के काम उसके 20 अध्याय उसके 28 से 30 वचन में लिखी है। वहाँ पे पौलुस ने कहा, उस कलीसिया की रखवाली करो जिसे यीशु ने अपने लहू से मोल लिया है। मैं जानता हूँ मेरे जाने के बाद फाड़ने वाले भेड़िए तुम में आएंगे और तुम में से ही कुछ लोग इधर उधर की बातें सिखाकर लोगों को तितर बितर कर देंगे। जी हाँ, आपने बहुत बार सीखा होगा, आपने बहुत बार सुना होगा झूठे शिक्षक हैं, झूठे भविष्यवक्ताओं पर। आपको क्या पता है कि झूठे शिक्षकों का, भविष्यवक्ताओं का मतलब क्या होता है? क्या आप जानते हैं कि what is the definition of false teacher? यदि आप नहीं जानते हैं तो हम इसके बारे में चर्चा करेंगे। तो पहली बात, वो सीधे मार्ग को छोड़कर भटक गए हैं। दूसरा पतरस उसका 2 का 15, वो बातें तो बाइबल की ही करेंगे लेकिन वचन का अनुवाद बड़े गलत तरीके से करते हैं लोगों को भटकाने के लिए। तीसरा, वो वचन की सच्चाई को ना बताकर उसे गलत तरीके से अपने लिए इस्तेमाल करेंगे। चौथी चीज़, वो आपको परमेश्वर से भटकाकर शैतान की तरफ ले जाएंगे। ये मतलब होता है झूठे शिक्षकों का। ये 4 पॉइंट हमने देखे और ये 4 डेफिनेशंस हैं झूठे शिक्षकों या झूठे भविष्यवक्ताओं की। अब एक दूसरा सवाल उठता है, आखिर हम झूठे शिक्षकों या झूठे भविष्यवक्ताओं को पहचाने कैसे? जिसका जवाब बड़ा सिंपल है और ये बाइबल में लिखा हुआ है। दूसरा यूहन्ना में हम पढ़ते हैं, वहाँ पे यूहन्ना ने कहा, परमेश्वर की आत्मा को तुम इस रीति से पहचान सकते हो, जो आत्मा मान लेती है कि यीशु ही प्रभु है वह प्रभु की ओर से है, लेकिन जो आत्मा यीशु को प्रभु नहीं मानती वह विरोधी अथवा झूठे शिक्षक हैं। आज के समय में हमारे दुनिया में बहुत सारी झूठी शिक्षाएं हैं। जी हाँ, उदाहरण के तौर पर यहोवा विटनेस ले लीजिए। यहोवा विटनेस वाले सिखाते हैं कि यहोवा ही सब कुछ है और यीशु मसीह नहीं है। यीशु मसीह को सिर्फ भेजा गया था, लेकिन भेजने वाला था वो यहोवा था, तो इसलिए हमें यहोवा की ही आराधना और उपासना करनी चाहिए। दूसरा है यूनिफिकेशन चर्च। जी हाँ, यूनिफिकेशन चर्च ये सिखाते हैं कि जैसे आदम ने पाप किया तो आदम के पाप करने से पूरी दुनिया में पाप आ गया, वैसे ही यीशु मसीह एक दूसरा आदम था। वो रोमियो से कुछ वचन का इस्तेमाल करते हैं और बताते हैं कि यीशु मसीह दूसरा आदम था, वो जो दुनिया खो गई थी उस दुनिया को वापस लेने के लिए आया था। वो परमेश्वर का भेजा हुआ था, पर वो खुद परमेश्वर नहीं था। वो कहते हैं कि जो लोग यीशु को परमेश्वर मानते हैं उनका दिमागी संतुलन खो गया है और उनको अपने सोच विचार को, अपने विश्वास को दोबारा से खोजने की ज़रूरत है।
जो नई गलत शिक्षा के बारे में आज हम बात करने वाले हैं उसका नाम है ही ली। ही ली एक कोरियन संस्था है जो आज के समय में आकर इंडिया में, अमेरिका और अलग-अलग देशों में काम कर रहे हैं। इनका मानना है कि जो इनके धर्मगुरु थे हीली, वो पवित्र आत्मा के सहायक हैं। ये लोग मानते हैं कि अब पवित्र आत्मा काम नहीं कर रही है, लेकिन पवित्र आत्मा की जगह हीली काम कर रहे हैं। ये क्या कहकर आपके पास आएंगे? शुरुआत में ये आपसे कहेंगे कि हम बाइबल कॉलेज चला रहे हैं, हम बाइबल क्लासेस चला रहे हैं, हम एनजीओ चला रहे हैं, या फिर हम गरीब लोगों की मदद करते हैं। इस, इन बातों को बोलकर ये आपके पास आएंगे और इस तरीके से अपनी बाइबल स्टडीज़ शुरू करते हैं। ये कभी-कभी म्यूजिक कंसर्ट्स, म्यूजिक प्रोग्राम वगैरह भी कराते हैं, जहाँ पर म्यूजिक का प्रोग्राम होने के बाद, क्रिश्चियन गाने गाने के बाद इनके जो अगुवे होते हैं वो आएंगे और एक बड़ी ही प्रभावशाली स्पीच देते हैं। उस स्पीच में बताया जाता है कि जो आप अपने चर्चों में, अपनी कलीसियाओं में सीख रहे हैं वो बिल्कुल गलत है और हम यहाँ पे इसलिए आए हैं ताकि आपकी मदद कर सकें। और ये मदद के नाम पर आपके दिमाग में पूरी तरह अपना घर बनाएंगे और पूरी तरह से गलत शिक्षा आपके दिमाग में डाल देंगे। ये बोलते हैं कि ये ग्लोबल बाइबल सेमिनरी के लोग हैं और ऐसा कहा जाता है कि करीब करीब 30 से 50 इनके ऑलरेडी मिशनरी हैं जो ऑल ओवर इंडिया काम कर रहे हैं। इनका विश्वास क्या है, आखिर ये लोग क्या विश्वास करते हैं? जैसे मैंने पहले कहा कि इनका मानना है कि जो इनके धर्मगुरु थे हीली, वो पवित्र आत्मा के सहायक हैं और सभी लोगों को हीली की उपासना आराधना करनी चाहिए। दूसरी बात, ये लोग मानते हैं कि जो लोग सिर्फ इनके साथ जुड़ेंगे, इनके साथ आराधना करेंगे, वही लोग स्वर्ग में जाएंगे, उससे ज़्यादा लोग स्वर्ग में नहीं जाएंगे। तीसरी बात, ये लोग विश्वास करते हैं कि इनको 1,44,000 मिशनरी तैयार करके दुनिया के अलग-अलग कोनों में भेजना है। ये लोग अधिकतर जवान लोगों के पास railway stations, metro stations, bus stand पे जाते हैं, कैफ़ेज़ या रेस्टोरेंट में मिलते हैं, ऐसे पब्लिक जगह में, और वहाँ पर जवान लोगों से बात करके उनका ब्रेन वॉश करने की कोशिश करते हैं और उसके बाद उन्हें मिलने के लिए अपनी बाइबल स्टडीज़ में इनवाइट करते हैं। ये अविश्वासी लोगों को नहीं, सब विश्वासी लोगों को ही टारगेट करते हैं। ये लोग अधिकतर प्रकाशित वाक्य की किताब से ऐसी टीचिंग्स देते हैं जो कि काफ़ी मिसलीडिंग होती है। इनका मानना है कि प्रकाशित वाक्य की किताब एक बड़ी गहराई की किताब है, ये हम भी विश्वास करते हैं, लेकिन ये उसकी गलत इंटरप्रिटेशन कर कर लोगों के मन में काफ़ी ज़्यादा भेदभाव और गलत शिक्षाओं को लेके आ रहे हैं। साथ ही साथ ये लोगों को बोलते हैं कि हमारे धर्म के बारे में या हमारे बारे में ज़्यादा रिसर्च ना करें। ये बताते हैं कि थॉमस का एग्जाम्पल, यीशु मसीह ने कहा कि धन्य हो तुम जो बिना देखे विश्वास करते हैं, तो आप हमारे बारे में ज़्यादा रिसर्च ना करें, आप ऐसे ही हमें हमा-, हमारे ऊपर विश्वास करें, हमारे साथ चलें। ये कभी-कभी ओपन बाइबल स्टडीज़ या ओपन बाइबल सेंटर के नाम से भी अपने आप को कहते हैं और आपको जो लोग इनके साथ जुड़ेंगे उनको अपनी कुछ अलग टीचिंग्स देते हैं।
जो कि ऑनलाइन है और उसके द्वारा ये टीचिंग्स हर किसी के लिए अवेलेबल नहीं है। इवन इसकी लिंक भी ओपन नहीं है। जो लोग इनके साथ जुड़ते हैं सिर्फ उन्हीं को ये लिंक दी जाती है और उन्हीं के साथ शेयर की जाती है। अभी ये लोग बहुत सारे पास्टरों के बीच में जा रहे हैं क्योंकि इन्हें पता है पास्टर की सिचुएशन क्या है, तो अधिकतर पास्टरों के पास जा रहे हैं और कहते हैं कि हम आपकी मदद करना चाहते हैं पैसों के तौर पर, आत्मिक तौर पर, और इस तरीके से बहुत सारे पास्टर भी लालच में आकर इनके साथ फंसते जा रहे हैं। और इनका जो एक निशान है, ये क्रूस के निशान को पवित्र ना मानकर इस तरीके के एक निशान को पवित्र मानते हैं और उसी निशान को हमेशा आ, उपासना में, अपनी आराधना में उसका इस्तेमाल करते हैं। दोस्तों, रिपोर्ट्स इस प्रकार बताती हैं कि नॉर्थ ईस्ट के एरिया में, जी हाँ, मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड, असम, इन जगह में इनका काम बड़ी तेज़ी से फैल रहा है। ऑलरेडी बहुत सारे जो जवान लोग हैं इनके साथ जुड़ चुके हैं और अब वो अपने एक मिशन टास्क पे हैं कि जाएं और सारे लोगों को हीली के बारे में बताएं, बताएं कि वो पवित्र आत्मा के सहायक हैं, वो पवित्र आत्मा की मदद करेंगे। अब पवित्र आत्मा का कोई, कोई काम नहीं है, अब सिर्फ हीली की आराधना और उपासना की जाए और हीली का राज्य यहाँ पर आने पाए। आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि दूसरे लोगों को भी इसके बारे में पता लग सके। यदि आप इसके बारे में जानना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक चेक कर लीजिए, वहाँ पे इसका जो फॉर्म है, जो पूरा इसका ब्राउचर है, उसके बारे में मैंने पूरी इन्फॉर्मेशन दे दी है। आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं और इसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ सकते हैं। बचे रहिए, सचेत रहिए। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय मसीह।